Hello friends, my soul purpose my soul mission में आपका बहुत बहुत स्वागत है। वेरी गुड मॉर्निंग दोस्तों। और आज की जो मॉर्निंग है बहुत ही ज़्यादा अर्ली मॉर्निंग है, तो मेरी वॉइस पर ज़्यादा ध्यान मत दीजिए। काफ़ी सुबह सुबह बना रही हूँ, अभी अभी सोकर उठी हूँ, थोड़ी सी आवाज़ आप लोग को हैवी लग सकती है। ओवरऑल ये जो वीडियो है, मेरा जो लास्ट वीडियो था, हम लोग बात कर रहे थे reprogram your subconscious mind, right. मैंने कम्युनिटी में पोस्ट भी किया था कि मैं सेवन से इस प्रोग्राम को स्टार्ट कर रही हूँ और काफ़ी लोगों ने एनरोल भी कराया है। सेवन से क्यों, इतना लेट क्यों? दोस्तों, मैंने आपको तब भी कहा था कि जब हम अपने सबकॉन्शियस माइंड को रीप्रोग्राम करते हैं तो उसके पहले हमको अपना बेस तैयार करना है। देखा जाए तो ये सबकॉन्शियस माइंड का कंसेप्ट मैं ट्विन फ्लेम्स में आज से सात छः सात महीने पहले लेके आई थी, आई थिंक उससे भी ज़्यादा। अगर आप इस आ, मेरा डालिए, सर्च करिए तो heal your subconscious mind, reprogram your subconscious mind, what is your subconscious mind, मैंने बहुत पहले वीडियो बनाए हुए हैं, काफ़ी डिटेल वीडियो बनाए हैं कि सबकॉन्शियस माइंड क्या होता है, कैसे वर्क करता है। उस वक्त चीज़ें क्यों नहीं निकाली, क्योंकि उस वक्त आप सब लोग इस जर्नी पर स्ट्रगल कर रहे थे, आप सब लोग उस वक्त बहुत परेशान थे, राइट। सब उस वक्त अपने टॉक्सिन्स को बाहर रिलीज़ कर रहे थे, सब ट्रिगर्ड थे, ठीक है। तो वो राइट टाइम नहीं था। I was waiting for the time कि जब आप थोड़ा सा रिलैक्स हो जाए, काम एंड कूल हो जाए, then only this will help you. Why? Because अगर आपका कप खाली नहीं है तो आप उसमें नई चीज़ कैसे पोर करोगे, right. So you need to first clear your old belief systems. You have to be relax, your mind should be relax. इसलिए नोट कीजिए कि मेरी लास्ट वीडियो में मैंने आपको कहा था कि आप deep inhale, hold and release, इसको प्रैक्टिस करिए। जिसने वो वीडियो ना देखा हो, मैं उस वीडियो को नीचे टैग कर दूंगी, ठीक है, जिससे आप एक बार फिर से उस वीडियो को देखिए। That was I was preparing your base. हालांकि ये बेस मैं आपका बहुत टाइम से प्रिपेयर करी हूँ, बीच में मैंने और भी कुछ videos connected to subconscious mind बनाए थे, जिससे कि आपका धीरे धीरे वो माइंड, धीरे धीरे साइकोलॉजिकली मैं आपका माइंड खाली करते जा रही थी। और मैंने आपको लास्ट वीडियो में वो एक्सरसाइज बताई थी, deep inhale, hold and exhale, जिससे आपके धीरे धीरे 75 मिलियन जो आपके थॉट्स आते हैं रोज के, वो आपके आधे हो जाएं, थोड़े कम हो जाएं। जिन लोगों ने ऑनेस्टली किया बहुत अच्छी बात है, जिन्होंने नहीं किया वो अब प्रैक्टिस करिए। सेवेंथ बहुत दूर है अभी। इसीलिए सबकॉन्शियस माइंड पे आप कितना भी कहीं से भी हीलिंग कर लो, सिस्टमैटिक वे यही होता है कि तो आप खुद अपने उस एरिया को, उस स्पेस को खाली नहीं करोगे। You can't pour, right? So वो हमारा हो सकता है आप लोग प्रैक्टिस कर रहे हो। तो चलिए अब हम उसके आगे की बात करते हैं। थोड़ा सा समझते हैं कि जो ये सबकॉन्शियस माइंड जो होता है, जैसे भगवान ने हमें ये बॉडी दी है, माइंड दिया है, हमें सबकॉन्शियस माइंड भी दिया है। क्यों दिया है? It's exactly like a software. जैसे कि, और ये जो सॉफ्टवेयर है ये हमारी बॉडी की जो सेल्स हैं, मतलब ये कह लीजिए कि हमारी बॉडी को चलाता है, ठीक है, एक एक सेल को ये गवर्न करता है। अब जैसे कि आपकी मोबाइल पे मेमोरी होती है, राइट, और आपको कुछ भी कभी कभी आपको एक्स्ट्रा मेमोरीज भी मोबाइल पे होती है, या आप लोग कार्ड लगाते हो, है ना, चिप लगाते हो, हर प्रकार की फोटोग्राफ, हर प्रकार की जो भी आपको वीडियोस हैं, गाने हैं, मूवीज़ हैं, राइट, आपकी फोटोग्राफ्स हैं, एवरीथिंग हम अपने मोबाइल पर अपलोड करते हैं, राइट। कैसे? क्योंकि उसमें मेमोरी होती है। उसी प्रकार आपको भी एक मेमोरी मिली है जिसके अंदर 80 बिलियन न्यूरॉन्स हैं। आपको पता है ये बात? ये एक प्रकार से ऐसी इंटेलिजेंस है जो हेल्प करती है in taking the decision, making your belief system. आप अपने क्रिएटिविटी को एनहांस कर सकते हो, आप अपनी इंट्यूशन को डेवलप कर सकते हो, ठीक है, आप अपनी स्पिरिचुअल जर्नी को एनहांस कर सकते हो। मतलब you can do anything, whatever you want to do in your life, you can do it, because ये पावर आपको आपके अंदर मिली है। अगर मैं कह लूँ कि one neuron is equal to eighty two G B, तो आपको 80 बिलियन न्यूरॉन्स मिले हैं। तो सोचिए आप कितने पावरफुल हैं। बट हम क्या कर रहे हैं बताएं, हम क्या कर रहे हैं? हमको मेमोरी तो मिली है, एक्स्ट्रा मेमोरी मिली है हर कुछ डालने की, पर हम क्या डाल रहे हैं? आस्क योरसेल्फ, हम क्या डाल रहे हैं? हर प्रकार के ट्रिगर्स, हम जो भी अच्छा बुरा देख रहे हैं वो सब वहाँ सेव हो रहा है।
ठीक है, हर प्रकार के ट्रिगर्स, किसी ने आपको बुरा बोल दिया वो भी वहाँ जा रहा है, किसी ने आपको अच्छा बोल दिया वो भी वहाँ जा रहा है, कोई आपने गलत चीज़ सीख ली वो भी वहाँ जा रही है। आपके अंदर ये सब ब्लॉकेजेस आए कैसे? आपने कहीं से जज करना सीखा, कहीं से आपने एंगर करना सीखा। देखिए यहाँ मैं अकेले आपको हीलिंग ऑफ योर नीडीनेस पे बात, मतलब मेरा मेन जो कोर्स है जो मैं सेवेंथ को स्टार्ट करने वाली हूँ, that is because your basic problem is your neediness, कि आप अपने पर्सन को अपने अंदर से निकाल नहीं पा रहे हो। एक बार वो निकल गया उसका तो कहानी खत्म। मतलब आप आराम से अपना इनर वर्क कर सकते हो, अपनी लाइफ में आगे ग्रो कर सकते हो, बट प्रॉब्लम यही तो आती है कि यहाँ कोई मेडिसिन नहीं बनी है जिससे हम अपने पर्सन को दिमाग से निकाल सकें। बाहर ये कहा जाता है, मैं नहीं कह रही हूँ, क्योंकि वो मेडिसिन मैंने बनाई है, ठीक है, जो मैं सेवन को रिलीज़ करने वाली हूँ। बट उसके पहले आपको जानना ज़रूरी है कि सिर्फ यही एक प्रॉब्लम नहीं, दुनिया की हर, हर एक प्रॉब्लम, हर एक ब्लॉकेज आप हील कर सकते हो, क्योंकि वो सब ब्लॉकेज वो सबकॉन्शियस माइंड में गया कैसे? Because you have vast big memory. वो आप डालते गए, वो चला जाता गया। हर प्रकार की गंदगी भी जा रही है, हर प्रकार की अच्छाई भी जा रही है। आप में से बहुत लोग क्रिएटिव भी हैं, आप में से बहुत लोग कुछ कर भी नहीं सकते। भाई जिसने जैसा जैसा खुद खुद के अपने न्यूरॉन्स को यूज़ किया उस हिसाब से वो क्रिएटिव भी है। जिस जिसने अपने न्यूरॉन्स को यूज़ किया वो स्पिरिचुअल जर्नी में बहुत आगे भी है। जिनको आलस आता है वो अपनी स्पिरिचुअल जर्नी से मूव ऑन कर जाते हैं, राइट। तो इट्स अप टू यू। तो ये तो हो गया सीक्रेट कि कैसे हम लोग कर सकते हैं। तो आप ये समझ गए होंगे कि इस सबकॉन्शियस माइंड को हील करने के लिए आपको ओवरऑल एक्सटर्नल एनर्जीज चाहिए, ठीक है। मतलब जो भी चीज़ आप डालेंगे वो वहाँ पर चली सेव हो जाएगी एज मेमोरी, राइट। तो let's train our mind by giving the positive results only. सिर्फ पॉजिटिविटी हम डालें, अगर बार बार उसको उसी चीज़ के लिए मांगे, मुझे यही चाहिए, यही चाहिए, यही चाहिए। If I want money, I want abundance, या I am having abundance, I am having abundance, I am having. आप लोगों को लगता है कि आई एम हैविंग अबेंडेंस बोलने से अबेंडेंस कहाँ से आ जाएगी? Okay, so if you are asking this thing with feelings, with faith, with divinity, पूरी कायनात वो पूरी करने में आपकी मदद करती है।
वो कहाँ से आएगी? It's magical, because यही तो बात है कि आपका subconscious mind is just like a small kid, उसे नहीं पता, उसको जो आपने वहाँ पर मेमोरी में डाल दिया वो उसको, लेकिन यस वो वो पिक्चर अपने हिसाब से लेता है। रिमेंबर, आपने कहा मुझे मनी चाहिए तो वो आपको मनी, आपने जो बोला है, जो म्यूजिक आपने दिया है, वाई म्यूजिक? अब मैं म्यूजिक क्यों बोल रही हूँ? देखिए ये सबकॉन्शियस माइंड की बात है दोस्तों। हालांकि अगर मैं गहराई में गई ना तो पूरा मुझे आठ दस, अ, वीडियोस बनाने पड़ जाएंगे। मैं शॉर्ट बताती हूँ। मैंने कहा I want money या I am having money abundance. अब मैंने मनी अबेंडेंस कहा है, suppose this is a music, this is a sound, आपका माइंड इसको क्या कर, कैसे लेता है? As a picture. अगर मैंने मनी कहा तो आपके दिमाग में नोट बन के, नोट की पिक्चर बन गई होगी, राइट? वही पिक्चर आपके माइंड ने ली, राइट? तो इसीलिए सही तरीके से बोलना, सही फीलिंग्स के साथ बोलना, राइट? एंड आपके माइंड को उस पिक्चर को कैसे लेना और किस प्रकार से आपको रिटर्न करना, एवरीथिंग इज मैजिकल, ठीक है? So in this way we create a ripple in universe, ठीक है? जब आपकी लाइफ में हर चीज़ बुरी हो रही है, नेगेटिव हो रही है, न्यू थॉट्स, आपको पुराने थॉट बिलीफ सिस्टम को खत-, खत्म करने के लिए न्यू थॉट्स को आपको, अ, अपने एज अ पैटर्न बनाना पड़ेगा। इफ यू वांट टू, अ, ऐसा इतना आसान नहीं कहना कि I want to, uh, change the belief system, ठीक है, हम बिलीफ सिस्टम को बदलने के लिए आए हैं, ऐसा कुछ नहीं है। हम किसी वॉर में लड़ने के लिए नहीं आए हैं। हम वो बिलीफ सिस्टम कैसे बदलेंगे? जब हम अपने नए बिलीफ सिस्टम क्रिएट करेंगे। यही फर्क है सिर्फ किताबी बातों को सुन के बोलने में और रियलिटी में समझ के उसको समझाने में। आप सोसाइटी में लड़ने नहीं जा रहे हो कि नहीं I want to change the belief system, I am a twin soul, हाथ, हाथ में अपने तलवार पकड़े हुए। नो, सोसाइटी का बिलीफ सिस्टम जो भी है, हमको अपना नया बिलीफ सिस्टम क्रिएट करना है। And you have to create a ripple in universe. मतलब वो लहर हमको यूनिवर्स पे फेंकनी है। अगर ओल्ड बिलीफ सिस्टम बन सकते हैं तो नए क्यों नहीं बन सकते हैं? But are you ready? Do you have dare to create new belief system of yours? ठीक है, जब आपके न्यू गोल्स होंगे, ठीक है, वो प्योर होंगे, उनमें फीलिंग्स होंगी, तब वो एक्शन में कन्वर्ट होंगे, और जब एक्शन होगा तब रिजल्ट निकलेगा, राइट। तो बार बार आपको अपने सबकॉन्शियस माइंड को वही वही रिपल देना है, मुझे ये चाहिए, ये मुझे, I want this, this new picture, right. One more very important thing, logical mind वाले लोग इस जर्नी पर सक्सेस नहीं कर सकते। And I am the person for बिल्कुल एग्जाम्पल। मैं बहुत ही ज़्यादा लॉजिकल माइंड की इंसान थी। मैंने कल भी काउंसलिंग में अपने एक सब्सक्राइबर से शेयर की थी ये बात, और मैंने कई बार वीडियो में पहले भी बताया है अपने बारे में। I was very much logical person. Ten times I leave this journey with the ego, I can leave, और मैं अपनी जर्नी खुद, अपनी डेस्टिनी खुद क्रिएट कर सकती हूँ। नो, बट गंदा वाला ईगो शैटर हुआ, राइट। इसीलिए मैं अब बस सेवक बन गई हूँ इस यूनिवर्स की, राइट। और मैं गारंटी से कह सकती हूँ कि लॉजिकल पर्सन कभी सबकॉन्शियस माइंड के पैटर्न को चेंज नहीं कर सकते अगर उनके अंदर फेथ नहीं है। आपको सब जगह से अपना दिमाग को बिल्कुल स्टॉप करके, क्योंकि कॉन्शियस माइंड चीज़ें, हर चीज़ कॉन्शियस माइंड से ही सबकॉन्शियस में जाती हैं, पर conscious mind negative belief system भी लेता है और पॉजिटिव बिलीफ सिस्टम भी ले सकता है, व्हाटएवर। तो यहाँ पर बैरियर नहीं क्रिएट किया, तो इसलिए इस कॉन्शियस माइंड को बंद करना होगा। You have to have faith. तो ये सबसे ज़्यादा रुकावट जो इस जर्नी में पैदा कर रहा है, मोस्ट ऑफ द उन लोगों की यूनियन ज़्यादा मैं देख रही हूँ हो रहे हैं जो कि ट्रस्ट करते हैं, जो बिलीव करते हैं, वो दिमाग को चलाते नहीं हैं, जो लॉजिकली सोचते नहीं है कि how it is possible. Whenever you are questioning it means you are logical. और ये जर्नी या स्पिरिचुअल जर्नी कभी लॉजिकल हो, होती ही नहीं है। वहाँ पर हम हमारे जहाँ हमारे दिमाग की सीमा ख़त्म होती है उसके ऊपर भगवान की की सत्ता शुरू होती है। तो वहाँ पर हम लोग कुछ भी आ, अपना दिमाग लगा ही नहीं सकते, ठीक है। बहुत ज़्यादा डीप वाला फेथ होना ज़रूरी है। अपनी लॉजिकल जो आपकी उसको है थिंकिंग को स्टॉप करना पड़ेगा।
ठीक है। अपने अंदर एक आस्था लानी पड़ेगी, एक विश्वास लाना पड़ेगा, ठीक है। No logic, no reasoning, no questioning, ठीक है। अपने अंदर खुद को डिविनिटी से टच करना पड़ेगा। Overall you have to attach yourself with the divinity and with detach yourself from the low vibrational desires, जैसे कि ग्रीडीनेस हो गई, ठीक है, या गुस्सा, लालच, ठीक है, किसी प्रकार की जो गंदी लेयर है इस लाइक, ठीक है, हर प्रकार की जो लो वाइब्रेशनल एनर्जी है उससे आपको खुद को डिटैच करने का प्रैक्टिस। और this is that is the reason कि मैंने ये जो वीडियो है आज से छः सात महीने पहले नहीं बनाया, क्योंकि अब आप डिफरेंस जान चुके हो कि हमको Negativity को अपनी लाइफ से दूर करना है एंड पॉजिटिविटी को अपनी लाइफ में अटैच करना है। जैसे कि आपकी growth, daily meditation, in the beginning बड़ा कंट्रोवर्सी हुई थी मेडिटेशन को लेके। जो लोग एक साल पहले से यहाँ पर हैं, बड़ी कंट्रोवर्सी हुई थी इसी बार की तरह कि मेडिटेशन करना ज़रूरी नहीं है, चक्रास करना ज़रूरी नहीं है। आ, आज की डेट में आज सब मानते हैं कि यस चक्रास इज़ इम्पॉर्टेंट। पर उस वक्त आपके लिए चीज़ नहीं नई थी, न्यू थी, आपके लिए एक्सेप्ट करना मुश्किल था। इसीलिए तब अगर मैं इस कंसेप्ट को आपको बताती तो आप लोग शायद कुछ समझ ही नहीं पाते। But now you are stable, now you understand. तो स्पिरिचुअल पर्पस से कनेक्ट होना, एक आपकी होलिस्टिक लाइफ होना, ठीक है, अपने अंदर एक डिविनिटी को मेन से अटैच होना, मेडिटेशन करना, मोक्ष से अटैच होना, ग्रोथ से अटैच होना, जब आप अपनी माइंड को प्रैक्टिस करते हो इस तरफ, पॉजिटिविटी की तरफ, और डिटैच करते हो उन सब low vibrational desire, attachment, lust, ठीक है, ग्रीडीनेस, एंगर, तब आप एंड फेथ ऑन यूनिवर्स, तब जाके आप एक्चुअली खुद को तैयार करते हो इस हीलिंग के लिए, इस प्रोग्रामिंग के लिए, राइट। ओवरऑल ये जो प्रोग्रामिंग है, मेन चीज़ क्या होती है, इस आ, आ, ये कैसे काम करता है, मैं हर चीज़ ओपनली बताऊंगी, I never hide anything, okay. आप के ब्रेन की एक लैंग्वेज होती है, उसको म्यूज़िक पसंद आता है। म्यूज़िक मतलब जो मैंने कहा कि मुझे अबेंडेंस मिल रही है, तो ये म्यूज़िक है, ये साउंड है, वो उस, वो पहले उसको रिसीव करता है। अब मेरे इस बोलने में कितनी फीलिंग्स हैं, क्या मुझे वाकई चाहिए या मैं ऐसे ही बोल रही हूँ, तो फीलिंग्स इंपॉर्टेंट है। फिर उस फीलिंग्स को, उस म्यूज़िक को मैंने कैसे विजुलाइज किया, ये इम्पॉर्टेंट है।
It is exactly like कि एक आप एक खूबसूरत सपना देख रहे हो। जब एक सपना देखते हो आप, राइट, तो उसमें इमोशंस भी होते हैं, उसमें फीलिंग्स भी होती है, उसमें आपके पिक्चर्स भी होते हैं, उसमें साउंड भी होती है, राइट। जब ये सब चीज़ें मिल जाती हैं और उस पिक्चर को जब आपने सबकॉन्शियस माइंड में आप पेस्ट करते हो, बार बार पेस्ट करते हो, राइट, तो वो आपकी रियलिटी बन जाती है। And that is the secret, that is the way to reprogram your subconscious mind. अब मेन जो मेरा कोर्स है सेवेंथ को जो मैं रिलीज़ करने वाली हूँ कि मैंने आपके सिर्फ नीडीनेस के टॉपिक को लिया है, ठीक है। आगे आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से मैं उसी टॉपिक्स को भी लूँगी, बट अभी प्रायोरिटी सिर्फ उस टॉपिक की है, ठीक है। इसी प्रकार से आप मनी ब्लॉकेजेस हो गए, इसी प्रकार से आप career growth, marriage, everything, everything you can heal, ठीक है। सो, uh, दोस्तों, होपफुली कि मैं <laughs> आपको सब चीज़ अच्छे से बताने में समर्थ, uh, क्या कहते हैं, हिंदी बहुत अच्छे से बोल नहीं पाती हूँ, आपको अच्छे से मैं बता पाई, राइट। और मेरा पिछला वीडियो जो मैंने बनाया था part 1, प्लीज़ देख लीजिए एंड REPROGRAM YOUR LIFE, ठीक है दोस्तों। God bless you all, love you all.